हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel current affairs by Ravi पर। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में देखिए हम कवर करेंगे sports current affairs 2024। बात करेंगे फ्रेंड्स स्पोर्ट्स से related most important selected questions के बारे में, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही यूज़फुल होंगे। तो सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और उससे रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट्स जो भी होंगे उन सभी को आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो वीडियो को फ्रेंड्स शुरू से अंत तक पूरा देखिएगा। और फ्रेंड्स अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आइए फ्रेंड्स आज की क्लास को शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, एशियाई इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते? तो अभी देखिए जो एशियाई इंडोर एथलेटिक चैंपियनशिप हुई है उसमें भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो आंसर होगा यहाँ पे तीन। भारत ने जीते हैं तीन गोल्ड मेडल। टोटल अगर हम बात करते हैं तो भारत ने तीन स्वर्ण पदक, एक रजत पदक और दो राष्ट्रीय रिकॉर्ड के साथ जो है चैंपियनशिप को जो है समाप्त किया है। एक और क्वेश्चन ये बन सकता है कि ये चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ पे हुआ था? तो देखिए ये चैंपियनशिप कहाँ पे हुई थी? तेहरान, ईरान में। तो ये पॉइंट भी आप लोग याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप में किस देश की महिला टीम ने स्वर्ण पदक जीता? तो फ्रेंड्स अभी जो बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप हुई है उसमें गोल्ड मेडल जीता है भारत की महिला टीम ने। ठीक है, याद रखेंगे कि भारत देश की महिला टीम ने कौन सा पदक जीता है इसमें? स्वर्ण पदक। पहली बार हुआ है कि भारत ने महिलाओं की स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक। अगर हम पुरुषों की बात करें, यानी हम बात करते हैं पुरुष टीम की, तो पुरुष टीम ने 2016 और 2020 वाला जो संस्करण हुआ था उसमें कौन से पदक जीते थे? कांस्य पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने शतरंज ओलंपियाड मशाल किस देश को सौंपी? सो अभी हाल ही में अनुराग सिंह ठाकुर ने शतरंज ओलंपियाड मशाल सौंपी है हंगरी देश को। अब देखिए क्यों सौंपी है, क्योंकि जो हंग शतरंज ओलंपियाड है ना, उसका जो अगला संस्करण है यानी जो पैंतालीसवां संस्करण है, इसकी मेज़बानी कौन सा देश करेगा? हंगरी करेगा। इसलिए हंगरी देश को शतरंज ओलंपियाड मशाल जो है सौंपी गई। ये जो मशाल का स्थानांतरण हुआ यानी जो हैंडओवर किया उन्होंने ये मशाल कहाँ पर किया? नई दिल्ली के मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में। नेक्स्ट है, हाल ही में रचना कुमारी पर कई डोप टेस्ट में फेल होने के कारण 12 साल का प्रतिबंध लगा दिया गया था, किस खेल से संबंधित हैं? तो देखिए रचना कुमारी जो है उनको 12 साल के लिए प्रतिबंधित कर दिया गया है, उन पर बैन लगाया गया है क्योंकि वो डोपिंग टेस्ट में फेल हो गई। किस खेल से संबंधित है ये? तो इनका संबंध किससे है? हैमर थ्रो गेम से।
नेक्स्ट, जनवरी महीने के लिए आईसीसी पुरुष प्लेयर ऑफ द मंथ का पुरस्कार किसने जीता? तो जनवरी महीने की बात हो रही है, यानी जनवरी 2024 की हम बात कर रहे हैं। आईसीसी पुरुष, पुरुष प्लेयर ऑफ द मंथ का पुरस्कार जीता है शमर जोसेफ ने। और देखिए हमें महिला में भी याद रखना है, तो महिला वर्ग की बात करें, महिला वर्ग में प्लेयर ऑफ द मंथ का पुरस्कार किसने जीता? आयरलैंड की प्लेयर एमी हंटर ने। सो दोनों याद रखेंगे, अलग-अलग भी पूछ सकते हैं और आप लोगों से एक साथ भी क्वेश्चन बना के इसको पूछा जा सकता है। Next question, United World Wrestling ने हाल ही में किस देश के कुश्ती महासंघ का निलंबन रद्द कर दिया है? सो भी हाल ही में फ्रेंड्स भारत देश का जो कुश्ती महासंघ का निलंबन, यानी कुछ टाइम पहले ही अभी निलंबित किया गया था भारत के कुश्ती महासंघ को, और अभी इसी निलंबन को रद्द कर दिया है यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने। नेक्स्ट है, पंद्रहवें आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2024 का एक दिवसीय खिताब किसने जीता है? तो ये टाइटल किसने जीता है? तो ये जीता है ऑस्ट्रेलिया ने। फ्रेंड्स इसका जो आयोजन है ये हुआ था 19 जनवरी से 11 फरवरी 2024 तक, कहाँ पे? दक्षिण अफ्रीका में। कौन सी टीम विजेता रही? ऑस्ट्रेलिया। उपविजेता रही इसमें भारत। इसका कौन सा एडिशन हुआ? 15वां। ऑस्ट्रेलिया टीम के कप्तान कौन है इसमें? ह्यूज वीवजेन। भारतीय टीम के कप्तान रहे उदय सहारन। और ऑस्ट्रेलिया ने चौथी बार आईसीसी अंडर 19 का खिताब किया है अपने नाम, तो ये चौथी बार उन्होंने टाइटल जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ के सीईओ कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की बात करते हैं तो इसके सीईओ बने हैं रघुराम अय्यर। भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना हुई 1927 में, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है और अध्यक्ष कौन है इसकी? पीटी उषा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टेनिस टूर्नामेंट ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? सो ऑस्ट्रेलियन ओपन जो ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट होते हैं देखिए उनमें से सबसे पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, और पुरुष एकल का खिताब जीता है इटली के जैनिक सिनर ने। और इसी टूर्नामेंट में महिला एकल का खिताब किसने जीता? बेलारूस की अरीना साबालेंका ने। इसका इस बार हुआ था 112वां संस्करण और मुख्य प्रायोजक है इसका किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश की टीम ने पहली बार अंडर 19 एशिया कप जीता है? तो अंडर 19 एशिया कप किसने जीता है? बांग्लादेश की टीम ने। और बांग्लादेश की टीम ने पहली बार जीता है, याद रखिएगा फ्रेंड्स। अंडर 19 एशिया कप की बात करें तो ये 8 से 17 दिसंबर तक हुआ था, कहाँ पे? संयुक्त अरब अमीरात में। और बांग्लादेश तो चैंपियन रही इसमें, और उपविजेता टीम कौन सी रही? संयुक्त अरब अमीरात।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने जनवरी 2024 माह के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ किसे चुना है? अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन में ना साथ में ही दे दिया है, जैसे हमने पहले अलग अलग कवर किया था तो इसलिए क्वेश्चन यहाँ पे रखा है हमने। तो वेस्ट इंडीज़ के देखिए शामर जोसेफ जिन जिन्हें पुरुष में मिला और आयरलैंड की एमी हंटर इन्हें मिला महिला वर्ग में। तो इसलिए आंसर हमारा क्या होगा? Option number D. Next question है, भारत के चौरासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो राइट आंसर इज चेन्नई के वैशाली रमेश बाबू। ये फ्रेंड्स भारत के बने हैं चौरासीवें ग्रैंड मास्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टेनिस टूर्नामेंट के एटीपी डबल्स रैंकिंग में विश्व नंबर वन विश्व नंबर एक स्थान पर पहुंचने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति कौन बन गए हैं? सो फ्रेंड्स बात करें एटीपी डबल्स रैंकिंग की तो नंबर एक स्थान पर पहुंचने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति कौन बने हैं? रोहन बोपन्ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, tennis tournament Chennai ATP open 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? सो फ्रेंड्स बात करते हैं यहाँ पे पुरुष एकल की, तो ये टाइटल जीता है सुमित नागल ने। सुमित नागल इसमें विजेता रहे, उपविजेता रहे इटली के लुका नारदी। और पुरुष युगल विजेता कौन कौन रहे? राजकुमार रामनाथन और साकेत मोइनेनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेन्नई सुपर किंग ने अपना आधिकारिक स्पॉन्सर किसे बनाया है? सो सीएसके का अभी आधिकारिक स्पॉन्सर बना है एतिहाद। एतिहाद जो है ये संयुक्त अरब अमीरात की एक राष्ट्रीय एयरलाइन है। इसका मुख्यालय अबू धाबी में है। और एक और पॉइंट याद रखिएगा कि चेन्नई सुपर किंग की 2024 के लिए ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? कैटरीना कैफ। अगला क्वेश्चन, क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में टॉप पर पहुंचने वाले क्रिकेट इतिहास के पहले गेंदबाज कौन बने? तो तीनों फॉर्मेट्स की बात हो रही है, उस पर टॉप पे पहुंचने वाले पहले गेंदबाज कौन बनी है? Jasprit Bumrah. Next question, David Warner ने ओडीआई क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है, इनका संबंध किस देश से है? डेविड वार्नर जो है इनका संबंध है किससे? ऑस्ट्रेलिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2025 में चीन में आयोजित नौवें एशियाई शीतकालीन खेलों का शुभंकर क्या है? सो, चीन में होंगे देखिए नौवें एशियाई शीतकालीन खेल 2025 में और शुभंकर है बिनबिन और नीनी। आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यूनाइटेड कप 2024 किसने जीता है? तो फ्रेंड्स ये जीता है जर्मनी की टीम ने। जर्मनी इसमें विजेता रही, उपविजेता टीम रही पोलैंड। यूनाइटेड कप का आयोजन हुआ था 29 दिसंबर से 7 जनवरी 2024 तक। इसका ये था दूसरा संस्करण। और यूनाइटेड कप में देखिए सर्वाधिक मूल्यवान खिलाड़ी का पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ है? तो ये पुरस्कार मिला है ईगा स्वितेक को। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2024 में दीव में आयोजित पहले मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम्स में कौन सा राज्य चैंपियन बना है? सो सबसे आगे रहा है इसमें मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश ने जो है बीच गेम्स में 18 पदक जीते। मुख्य अतिथि कौन थे? हमारे खेल मंत्री अनुराग ठाकुर। और इनका आयोजन हुआ था गेम्स का 4 से 11 जनवरी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट 2024 किसने जीता है? तो ये शतरंज टूर्नामेंट जीता है रमेश बाबू प्रज्ञानंदा। इन्होंने जीता है टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, फुटबॉल टूर्नामेंट है स्पेनिश सुपर कप 2024 और इसका खिताब किसने जीता है? तो स्पेनिश सुपर कप का खिताब जीता है रियल मैड्रिड ने। रियल मैड्रिड ने देखिए सऊदी अरब में खेले गए मैच में बार्सिलोना को हराकर जीता Spanish super cup football tournament का खिताब। और ये कौन सा एडिशन था? तो सुपर कप में ये था इनका तेरहवां खिताब। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले पाँच वर्षों के लिए किस कंपनी ने आईपीएल टाइटल स्पॉन्सरशिप हासिल की है? तो आईपीएल की जो स्पॉन्सरशिप है देखिए अगले पाँच वर्षों के लिए हासिल की है किसने? टाटा ग्रुप ने। सो टाटा ग्रुप जो है ना अब 2028 तक आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सर बना रहेगा। टाटा ग्रुप की बात करें तो स्थापना हुई इसकी अठारह सौ अड़सठ में। संस्थापक थे जमशेदजी टाटा, मुख्यालय इसका है मुंबई में और इसके अध्यक्ष हैं रतन टाटा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2024 में डकार रैली 2024 के सबसे उम्रदराज विजेता कौन बने हैं? तो सबसे उम्रदराज विजेता बने हैं स्पेन के कार्लोस सेंस। कार्लोस सेंस जो है इन्होंने इकसठ वर्ष की आयु में चौथी बार डकार रैली का खिताब जो है अपने नाम किया। कार्लोस सेंस को एल मेटाडोर के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, रिकॉर्ड आठवीं बार बाल्कन एथलीट 2023 का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? सो बाल्कन एथलीट का खिताब जीता है सर्बिया के प्लेयर नोवाक जोकोविच ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया ओपन बैडमिंटन 2024 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? सो वुमेन्स सिंगल टाइटल की बात करें तो ये जीता है ताइवान की ताई जू यिंग ने। सो इंडियन ओपन बैडमिंटन 2024 को योनिक्स सनराइज इंडिया ओपन के नाम से भी जाना जाता है। इसका आयोजन हुआ था 16 से 21 जनवरी तक, कहाँ पे? के डी जाधव इंडोर स्टेडियम नई दिल्ली में। और महिला एकल में तो देखिए ताइवान की प्लेयर जीती। अगर पुरुष एकल की बात करें तो ये टाइटल जीता है चीन के she Q, she you Q ने। फ्रेंड्स, हमारी जो फ्रेंड्स ई बुक्स हैं, जैसे जनवरी 2023 की आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर 2024 की भी मंथली सीए जो कि जनवरी महीने की है उसे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी अदर जो हमारी सब्जेक्ट रिलेटेड eBooks हैं उनको भी फ्रेंड्स आप लोग बाय कर सकती हैं और ये सभी eBooks आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगी। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, और इससे पहले फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो का कंटेंट अच्छा लग रहा है तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। क्वेश्चन है, भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर पदोन्नत यानी प्रमोट होने वाली पहली महिला कौन बनी है? The answer is Preeti Rajak. और प्रीति रजक जो है ये मध्य प्रदेश की एक भारतीय खेल निशानेबाज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट 2024 का खिताब किसने जीता है? तो ये टाइटल जीता है चीन के वेई यी ने। अगला question, Saurashtra cricket association stadium का नया नाम क्या है? तो देखिए इसका नाम चेंज किया गया है स्टेडियम का और नया नाम दिया है इसे निरंजन शाह स्टेडियम। और ये कहाँ पे लोकेटेड है? गुजरात स्टेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुराग सिंह ठाकुर ने पहली बिम्स्टेक एक्वेटिक्स चैंपियनशिप का उद्घाटन कहाँ किया है? सो फ्रेंड्स, पहली देखिए बिम्स्टेक एक्वेटिक चैंपियनशिप हुई और इसका उद्घाटन किया कहाँ पे? नई दिल्ली में। इसका आयोजन कब से कब तक हुआ था? 6 से 9 फरवरी 2024 तक। कहाँ पे हुआ था? Doctor Shyama Prasad Mukherjee swimming pool complex New Delhi में। और इस चैंपियनशिप में कुल 3 देखिए स्पर्धाओं का आयोजन किया गया, जो कि थी तैराकी, वाटर पोलो और डाइविंग स्पर्धा। Next question, Khelo India winter games 2024 के चौथे संस्करण का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो देखिए इसका जो चौथा एडिशन है इसका आयोजन किया जाएगा लेह, लद्दाख और जम्मू कश्मीर दोनों जगह पे। सो देखिए शीतकालीन खेलों का पहली बार जो एडिशन है इसका जो पहला चरण है वो हुआ था लद्दाख में, कब से? 2 से 6 फरवरी तक। और अगला दूसरा चरण भी शुरू हो गया है, देखिए ये 21 से 25 फरवरी तक चलेगा गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में। शुभंकर है इसका स्नो लेपर्ड, जिसका नाम रखा है शीन ए शी, और ये है इसका चौथा एडिशन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2024 में आयोजित छठे खेलो इंडिया युवा गेम्स 2023-24 की पदक तालिका में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? सो नंबर वन पर रहा है इसमें Maharashtra state. Khelo India youth games की बात करें तो इसका आयोजन हुआ था 19 से 31 जनवरी तक तमिलनाडु में और ये हुआ था इसका छठा संस्करण। शुभंकर का नाम है वीरा मंगई। टॉप थ्री राज्य में देखें महाराष्ट्र रहा नंबर वन पे। महाराष्ट्र ने जीते कुल एक सौ अट्ठावन पदक, 57 गोल्ड, 48 रजत और 53 कांस्य पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस क्रिकेटर को उत्तर प्रदेश सरकार ने यूपी पुलिस में पुलिस उपाधीक्षक यानी डीएसपी के पद पर नियुक्त किया है? सो, किस क्रिकेटर को किया है? The answer is Deepti Sharma को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीसीआई ने किस पूर्व क्रिकेटर की जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है? सो बीसीसीआई ने जो है अभी हाल ही में एम एस धोनी की जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेकाकॉर्न बनने वाला पहला भारतीय ब्रांड कौन सा है? सो फर्स्ट देखिए भारतीय ब्रांड है, द आंसर इज आईपीएल. अच्छा, डेकाकॉर्न क्या होता है? सो डेकाकॉर्न कंपनी ऐसी कंपनी होती है जिनकी वैल्यूएशन जो है 10 अरब डॉलर के पार पहुंच जाती है। सो आईपीएल की जो वैल्यूएशन है अगर हम 2023 की बात करें सो 10.7 अरब डॉलर तक पहुंच चुकी थी, इसलिए इसको कहा गया है decacorn company. Next question, IPL के इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? तो अभी तक आईपीएल की हिस्ट्री के सबसे महंगे खिलाड़ी बने हैं ऑस्ट्रेलिया के मिशेल स्टार्क। और फ्रेंड्स अगर हम भारतीय खिलाड़ी की बात करें तो अभी तक आईपीएल के इतिहास में सबसे महंगे भारतीय खिलाड़ी कौन बने? तो फ्रेंड्स इनका नाम भी याद रखना, हर्षल पटेल। अगला क्वेश्चन है, प्रथम खेलो इंडिया पैरा गेम्स में किस राज्य ने सर्वाधिक पदक जीते हैं? सो फर्स्ट देखिए जो खेलो इंडिया पैरा गेम्स हुए थे इसका पहला संस्करण ही हुआ था और इसमें हरियाणा ने सबसे ज़्यादा पदक जीते। सो हरियाणा ने जीते 40 स्वर्ण, उनतालीस रजत और 26 कांस्य पदक और हरियाणा रहा इसमें पहले स्थान पे। शुरू हुआ था ये 10 दिसंबर को और कहाँ पे हुआ था? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, विजय हजारे ट्रॉफी 2023-24 किसने जीती है? सो विजय हजारे ट्रॉफी ये जीती है फ्रेंड्स हरियाणा राज्य ने और इसमें उपविजेता टीम कौन सी रही? राजस्थान। विजय हजारे ट्रॉफी में अभी तक की सबसे सफल टीम जो है वो तमिलनाडु है, क्योंकि तमिलनाडु के पास इसकी हैं 5 टाइटल। इससे पहले अगर हम बात करें 2023-24 से पहले 2022-23 की बात करें तो उसमें विजेता कौन सी टीम रही थी? सौराष्ट्र।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बीसवां फीफा क्लब वर्ल्ड कप 2023 किस फुटबॉल क्लब ने जीता है? तो ये टाइटल किसने जीता है? मैनचेस्टर सिटी ने। और फ्रेंड्स देखिए इसका जो आयोजन है कहाँ पे हुआ था? सऊदी अरब में। मैनचेस्टर सिटी ने पहली बार फीफा क्लब वर्ल्ड कप का खिताब अपने नाम किया है, तो इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। फीफा क्लब वर्ल्ड कप जो है ये अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल क्लब की प्रतियोगिता है और इसकी शुरुआत कब हुई थी? 2000 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के साथ क्वालिफायर मैच में भारतीय महिला हॉकी टीम पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई करने से विफल रही? मतलब भारतीय टीम जो है वो क्वालिफाई नहीं कर पाई। किस देश के साथ क्वालिफायर मैच हुआ था? तो ये मैच हुआ था जापान देश के साथ। पेरिस ओलंपिक की बात करें यानी 2024 पेरिस ओलंपिक की, सो ये पेरिस फ्रांस में होंगे और ये शुरू होंगे 26 जुलाई 2024 को और इनका समापन होगा 11 अगस्त को। इसमें मशाल वाहक कौन होंगे? Abhinav Bindra. Next question, ICC पुरुष एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप का खिताब ये जीता है ऑस्ट्रेलिया की टीम ने। ऑस्ट्रेलिया की टीम ने देखिए फाइनल में किसे हराया था? भारत की टीम को छः विकेट से। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब जीता विराट कोहली ने। आयोजन हुआ था इसका भारत में ही, संस्करण हुआ था तेरहवां और शुभंकर का नाम क्या है? ब्लेस और टोंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रग्बी विश्व कप 2023 का खिताब किस देश ने जीता है? सो रग्बी वर्ल्ड कप का खिताब जीता है दक्षिण अफ्रीका ने। दक्षिण अफ्रीका ने इसमें न्यूजीलैंड को हराकर चौथी बार जो है रग्बी विश्व कप जीता और ये कहाँ पे हुआ था? तो ये चैंपियनशिप हुई थी फ्रांस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरुष फीफा विश्व कप 2034 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? सो देखिए यहाँ पे 2034 की बात हो रही है, तो फीफा जो वर्ल्ड कप होगा पुरुष का ये कहाँ पे होगा? सऊदी अरब में। और संस्करण कौन सा होगा ये इसका 25वां। थोड़ा सा हम इससे पहले आए 2030 की बात करें तो 2030 का पुरुष फीफा विश्व कप होगा मोरक्को, पुर्तगाल और स्पेन में। उससे पहले हम 2026 की बात करें तो ये एडिशन कहाँ पे होगा? कनाडा, मैक्सिको और यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला टेनिस टीम प्रतियोगिता है जिसका नाम है बिली जीन किंग कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो इस प्रतियोगिता का खिताब किसने जीता है? कनाडा ने। कनाडा ने जो है फाइनल में इसमें हराया था इटली को 2-0 से, और 2-0 से इटली को हराकर कनाडा ने बिली जीन किंग कप का खिताब जीता। इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था? Seville, Spain.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत 19वें एशियन गेम्स 2023 की पदक तालिका में किस स्थान पर रहा है? सो भारत जो है इसमें रहा है चौथे स्थान पे। भारत ने देखिए कितने कितने पदक जीते हैं, तो भारत ने जीते टोटल 102 पदक। 102 में से देखिए 28 तो थे गोल्ड, 38 हैं सिल्वर और 41 हैं ब्रॉन्ज मेडल यानी कांस्य पदक। एक और क्वेश्चन ये बन सकता है कि 19वें जो एशियन गेम्स हुए थे उसमें पहले स्थान पे कौन सा देश रहा? तो पहला स्थान रहा चीन का। चीन ने जीते टोटल 383 पदक। आयोजन कहाँ पे हुआ था इसका? हांगझोउ चीन में। Motto heart to heart at the rate future. शुभंकर का नाम क्या है? Chen Chen Kang Kong on Lian Lian. Official theme song का टाइटल है with you and me. Next question, भारतीय महिला क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच कौन बने हैं? सो नए कोच बने हैं भारतीय महिला क्रिकेट टीम के अमोल मुजूमदार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्ष 2023 में आठवीं बार प्रतिष्ठित बैलन डी'ओर पुरस्कार किसने जीता है? सो ये पुरस्कार जीता है अर्जेंटीना के प्लेयर लियोनेल मेसी ने। अब देखिए यहाँ पे ना आपको एक पूरी लिस्ट याद रखनी है, तो ये लिस्ट एक बार हम लोग देख लेते हैं। बैलन डी'ओर पुरस्कार पुरुषों में बात हो रही है तो ये जीता है लियोनेल मेसी ने। इनका क्लब कौन सा है? इंटर मियामी। नेक्स्ट बात करते हैं महिला बैलन डी'ओर अवार्ड की, तो ये जीता है स्पेन की एताना बोनमाटी ने और इनका क्लब है एफसी बार्सिलोना महिला। कोपा ट्रॉफी मिलती है सर्वश्रेष्ठ पुरुष अंडर 21 खिलाड़ी को और ये जीती है इंग्लैंड के जूड बेलिंगम ने और इनका क्लब है रियल मैड्रिड। याचिन ट्रॉफी सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर को मिलती है और ये ट्रॉफी जीती है अर्जेंटीना के एमिलियानो मार्टिनेस ने और क्लब है इनका एस्टोना विला जिसकी तरफ से खेलते हैं। नेक्स्ट देखिए, गर्ड मुलर ट्रॉफी सर्वाधिक स्कोर करने वाले पुरुष स्ट्राइकर को ट्रॉफी मिलती है और ये जीती है नॉर्वे के अर्लिंग हॉलैंड ने। क्लब है इनका मैनचेस्टर सिटी। सुकरात अवार्ड जीता है ब्राज़ील के विनिसियस जूनियर ने और क्लब इनका है Real Madrid. Club of the year का अवार्ड किसने जीता? मैनचेस्टर सिटी और एफसी बार्सिलोना फेमिनी ने। अगला क्वेश्चन देखिए, फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो ये टाइटल जीता है स्पेन की टीम ने और स्पेन ने देखिए इसमें फाइनल में किसे हराया था? इंग्लैंड को 1-0 से। फीफा महिला विश्व कप का आयोजन हुआ था ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में और ये हुआ था इसका नौवां संस्करण। शुभंकर का नाम है तर्जुनी और इसका आदर्श वाक्य है बियॉन्ड ग्रेटनेस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महिला एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी 2023 का खिताब किस देश ने जीता है? तो ये टाइटल जीता है भारत की टीम ने। भारत ने जो है महिला एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी का खिताब जीता। इसमें भारत ने फाइनल में जापान को हराया था 4-0 से। आयोजन हुआ था इसका रांची भारत में और शुभंकर का नाम है इसमें जूही।
अगला क्वेश्चन, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों की पदक तालिका में कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा है? तो सबसे ज़्यादा पदक जीतकर महाराष्ट्र जो है वो पहले स्थान पे रहा है। महाराष्ट्र ने देखिए टोटल जीते 228 पदक, 80 तो जीते स्वर्ण, उनहत्तर जीते रजत पदक और उनासी जीते कांस्य पदक। इसके अलावा देखिए राष्ट्रीय खेलों का शुभंकर क्या है? मोगा। आदर्श वाक्य है गेट सेट गोवा। और राजा भलेंद्र सिंह ट्रॉफी की विजेता टीम कौन सी रही? महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है, किस स्टेडियम में महान क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? सो कौन से स्टेडियम में किया गया? मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एशियाई खेल 2023 के उद्घाटन समारोह के दौरान भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन थे? सो जब एशियाई खेल का उद्घाटन समारोह हुआ था उसमें भारतीय दल के ध्वजवाहक थे हरमनप्रीत सिंह और लवलीना बोरगोहेन। हरमनप्रीत सिंह की बात करें तो ये पंजाब के पंजाब से हैं और ये भारतीय फील्ड हॉकी प्लेयर है। लवलीना बोरगोहेन हैं असम राज्य से और ये हैं भारतीय मुक्केबाज। एक और पॉइंट यहाँ पे याद रखना है, ये तो उद्घाटन समारोह की बात हुई थी। अगर बात करें समापन समारोह की, उसमें भारत के ध्वजवाहक कौन रहे थे? तो पुरुष field hockey player P R Sreejesh रहे थे उसमें भारत के ध्वजवाहक। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के इतिहास में टाइम आउट नियम से आउट होने वाले विश्व के पहले क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो टाइम आउट नियम से आउट होने वाले वर्ल्ड के पहले क्रिकेटर बने हैं श्रीलंका के एंजेलो मैथ्यूज। अगला क्वेश्चन है देखिए, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का जो खिताब है ये जीता है पंजाब की टीम ने। और देखिए इसमें पंजाब ने किसे हराया था? तो पंजाब ने वडोदरा को 20 रनों से हराकर फाइनल मुकाबले में ये खिताब जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्यारहवें सुल्तान जौहर कप 2023 में भारतीय हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता है? सो सुल्तान जौहर कप में भारतीय हॉकी टीम की बात करें, इन्होंने जीता है इसमें कांस्य पदक। अच्छा, इस इवेंट की बात करें तो इसमें स्वर्ण पदक विजेता कौन सी टीम रही? जर्मनी। जर्मनी ने जीता इसमें स्वर्ण पदक और इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था? जोहर मलेशिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड को तोड़कर वनडे क्रिकेट में सर्वाधिक 50 शतक लगाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो इससे पहले ये रिकॉर्ड सचिन तेंदुलकर के नाम था, लेकिन उनके रिकॉर्ड को पीछे छोड़कर इसमें जो आगे निकल गए हैं या जो दुनिया के पहले बल्लेबाज बने जिनके सबसे ज़्यादा शतक हैं वनडे क्रिकेट में, तो कौन है? विराट कोहली।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चौथे पैरा एशियाई खेल 2022 की पदक तालिका में भारत किस स्थान पर रहा है? तो जो चौथे एशियन पैरा गेम्स हुए हैं उसकी पदक तालिका में भारत जो है पांचवें स्थान पर रहा है। भारत ने जो है इसमें कितने पदक जीते? कुल 111, 29 गोल्ड, 31 सिल्वर और 51 जीते ब्रॉन्ज मेडल। बात करें इसमें देखिए इस पदक तालिका में नंबर वन पे कौन सा देश रहा, तो चीन ने सबसे ज़्यादा पदक जीते 521 और चीन रहा इसमें नंबर वन पे। नेक्स्ट है फिफ्टी थर्ड जो I S S F world championship हुई इसकी पदक तालिका में भारत किस स्थान पे रहा है? तो पदक तालिका में इंडिया रहा है देखिए इसमें तीसरे स्थान पे। भारत ने चैंपियनशिप में कुल जीते चौदह पदक, जिसमें थे छः स्वर्ण और आठ कांस्य और भारत जो है तीसरे स्थान पे रहा। सबसे ज़्यादा पदक चीन देश ने जीते कुल 28 और चीन रहा पदक तालिका में सबसे शीर्ष स्थान पे। आयोजन कहाँ हुआ था? तो जो I S S F देखिए वर्ल्ड कप हुआ है, वर्ल्ड चैंपियनशिप हुई है, इसका आयोजन हुआ है बाकू अजरबैजान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 की पदक तालिका में किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? सो वर्ल्ड एथलेटिक्स की पदक तालिका में सबसे आगे रहा इसमें अमेरिका। अमेरिका ने जो है इसमें जीते कुल उनतीस पदक, बारह स्वर्ण, आठ रजत और नौ कांस्य पदक। बात करें वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में भारत किस स्थान पर रहा, तो ये भी याद रखेंगे भारत का स्थान रहा अट्ठारहवां। भारत ने जीता एक स्वर्ण पदक। इस चैंपियनशिप का आयोजन हुआ था बुदापेस्ट हंगरी में। इसका ये उन्नीसवां संस्करण है और मोटो है इसका witness the wonder. Next question, वर्ष 2023 में टाटा आईपीएल का खिताब किस टीम ने जीता है? तो फ्रेंड्स 2023 में देखिए आईपीएल का जो टाइटल है ये जीता चेन्नई सुपर किंग्स ने और इसमें उपविजेता टीम कौन सी रही? गुजरात टाइटंस। आईपीएल का आयोजन हुआ था भारत में ही और ये था इसका सोलहवां संस्करण। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के एक सौ इकतालीसवें सत्र का उद्घाटन कहाँ किया? तो इसका जो एक सौ इकतालीसवां सत्र हुआ था इसका उद्घाटन किया गया मुंबई में और किसने किया उद्घाटन? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। इससे पहले देखिए अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का छियासीवां सत्र इंडिया में ही हुआ था, नई दिल्ली में, और ये कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, वर्ष 2028 में लॉस एंजल्स में आयोजित होने वाले ओलंपिक में किन नए खेलों को शामिल किया गया है? तो कुछ नए देखिए खेल शामिल हुए हैं, जैसे कि बेसबॉल या softball, squash, lacrosse, flag football and cricket. तो ये सभी खेल शामिल किए गए हैं वर्ष 2028 के लॉस एंजल्स में आयोजित होने वाले ओलंपिक में।
अगला क्वेश्चन है, चीन के हांगझोउ में आयोजित चौथे पैरा एशियाई खेलों में भारत के ध्वजवाहक कौन थे? सो इसमें भारत के जो ध्वजवाहक थे वो थे कौन? अमित सरोहा और पारुल परमार। अगला क्वेश्चन है, भारत में आयोजित पहली Moto GP race Indian Grand Prix 2023 का खिताब किसने जीता? सो फ्रेंड्स, बात करते हैं जो पहली मोटो जीपी रेस हुई इंडियन ग्रैंड प्री, ये टाइटल किसने जीता है? मार्को बेज़ची ने। मार्को बेज़ची कौन से देश से हैं, ये भी याद रखना, इटली में। ये जो ग्रैंड प्री इंडिया में हुई थी ये हुई थी कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के शहर नोएडा में बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट में। अगला question, football tournament Durand Cup 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? तो डूरंड कप का टाइटल जीता है मोहन बागान एफसी ने। इसमें देखिए जो रनर अप टीम रही वो कौन सी थी? ईस्ट बंगाल एफसी। इसका आयोजन हुआ था भारत में और ये इसका कौन सा एडिशन है? 132वां। Next question, tennis tournament US Open 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? यूएस ओपन जो है देखिए ये एक ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट है और ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट में अगर यूएस ओपन में पुरुष एकल की बात करें तो ये जीता है सर्बिया के नोवाक जोकोविक ने। और महिला एकल का खिताब किसने जीता? अमेरिका की कोको गॉफ ने। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस शहर में भगवान शिव थीम वाले अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी है? तो ये जो स्टेडियम है देखिए इसकी आधारशिला किसने रखी, ये भी याद रखेंगे मोदी जी ने। और बात करते हैं कौन से शहर में रखी? वाराणसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, बुदापेस्ट हंगरी में आयोजित विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट कौन बने हैं? तो विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट बने हैं नीरज चोपड़ा। और नीरज चोपड़ा जो है इनका संबंध कौन से गेम से है? जैवलिन थ्रो से। नेक्स्ट क्वेश्चन, लगातार तीसरी बार आईसीसी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? तो देखिए इन्होंने लगातार तीसरी बार जीता है वुमेन्स टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब। और ये कौन सी टीम है? ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने जो है इसमें हराया किसी है? दक्षिण अफ्रीका को। और दक्षिण अफ्रीका में ही इसका आयोजन हुआ था। इस बार इसका कौन सा संस्करण हुआ? आठवां संस्करण। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, Laureus sportsman of the year 2023 का पुरस्कार किस खिलाड़ी ने जीता है? तो ये किसने जीता है? अर्जेंटीना के लियोनल मेसी ने। और Laureus sports women of the year का खिताब किसने जीता? जमाइका की player Shelly Ann Fraser Pryce ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुर्तगाल के स्टार फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो किस फुटबॉल क्लब में शामिल हो गए हैं? तो अब देखिए क्रिस्टियानो रोनाल्डो शामिल हो गए हैं सऊदी अरब के अल नसर क्लब में। भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? The answer is athlete PT Usha. Next है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 की पदक तालिका में कौन सा विश्वविद्यालय शीर्ष स्थान पर रहा है? तो पंजाब यूनिवर्सिटी रही है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की पदक तालिका में नंबर वन पे। पंजाब यूनिवर्सिटी ने टोटल 69 पदक जीते, 26 स्वर्ण, 17 रजत और 26 कांस्य। शुभंकर है इसका जीतू और इसका संस्करण कौन सा है? ये तीसरा संस्करण। अगला क्वेश्चन देखिए, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक और जो पैरालंपिक खेल होंगे 2024 में, इसकी मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो इस बार ग्रीष्मकालीन और ओलंपिक और पैरालंपिक गेम्स होंगे पेरिस, फ्रांस में। कौन सा संस्करण होगा इसका? ये इकतीसवां, वो सॉरी तैंतीसवां। इसके बाद अगले संस्करण की बात करें चौंतीसवें की, ये होंगे 2028 में और होंगे यूएसए के लॉस एंजल्स में। पैंतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक होंगे 2032 में और ये होंगे ब्रिस्बेन, ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट है एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो ये खिताब जीता है जर्मनी ने। आयोजन इसका हुआ था भुवनेश्वर, उड़ीसा में। संस्करण है इसका पंद्रह और शुभंकर का नाम क्या है? ओली। नेक्स्ट है महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो ये डब्ल्यूपीएल का पहला एडिशन ही हुआ था और ये जीता किसने? मुंबई इंडियंस ने। कहाँ पे हुआ था इसका आयोजन? तो डब्ल्यूपीएल का आयोजन हुआ था मुंबई में। शुभंकर का नाम क्या है इसके? शक्ति। अगला क्वेश्चन, फुटबॉल टूर्नामेंट है संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता है? संतोष ट्रॉफी की चैंपियन रही कौन सी टीम? कर्नाटक की टीम। और कर्नाटक ने इसमें हराया किसे? मेघालय को। आयोजन हुआ था इसका सऊदी अरब में और संस्करण हुआ था इसका छिहत्तरवां। नेक्स्ट है दुनिया का तीसरा और भारत का दूसरा बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ बनेगा? तो देखिए भारत का ये दूसरा बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है और ये बनेगा जयपुर, राजस्थान में। अगर भारत के या विश्व के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम की बात करते हैं तो ये है नरेंद्र मोदी स्टेडियम जो कि है अहमदाबाद, गुजरात में। अगला क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलिया के सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में किन महान बल्लेबाज के नाम पर गेट का अनावरण किया गया है? तो किन किन के नाम पे किया गया? भारत के सचिन तेंदुलकर और वेस्ट इंडीज़ के ब्रायन लारा। तो इन दोनों के नाम पर ऑस्ट्रेलिया का जो सिडनी क्रिकेट ग्राउंड है उसमें गेट जो है उनका अनावरण किया गया है।
अगला क्वेश्चन, शतरंज विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो फ्रेंड्स ये खिताब जीता है नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन ने और इसमें उपविजेता कौन रहे? भारत के रमेश बाबू प्रज्ञानंद। शतरंज विश्व कप का आयोजन कहाँ पे हुआ था? बाकू, अजरबैजान में। नेक्स्ट है, कौन सा देश आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2024 की मेजबानी करेगा? तो देखिए इसकी मेज़बानी कौन सा देश करेगा? वेस्ट इंडीज़ और अमेरिका दोनों ही देश जो हैं इसकी मेज़बानी करेंगे और ये होगा इसका कौन सा संस्करण? नौवां। इसके बाद देखिए 2026 की बात करें तो टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप का आयोजन होगा भारत और श्रीलंका में और 2028 में होगा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रिकॉर्ड पांचवी बार फीफा क्लब विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो फ्रेंड्स पांचवी बार फीफा क्लब विश्व कप का खिताब जीता है रियल मैड्रिड एफसी ने। आयोजन इसका हुआ था मोरक्को में और इसका कौन सा संस्करण है ये? उन्नीसवां। नेक्स्ट है 2023 विश्व पैरा एथलेटिक चैंपियनशिप की पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सो वर्ल्ड पैरा एथलेटिक चैंपियनशिप की पदक तालिका में चीन रहा है सबसे आगे। चीन ने देखिए इसमें कितने पदक जीते हैं? 45, जिसमें से हैं 16 गोल्ड, 16 सिल्वर और 13 ब्रॉन्ज। भारत की बात करें तो भारत रहा इस चैंपियनशिप की पदक तालिका में 19वें स्थान पे। भारत ने कुल जीते 10 पदक, 3 गोल्ड, 4 सिल्वर और 3 ब्रॉन्ज मेडल। इसका आयोजन हुआ था पेरिस फ्रांस में और ये था इसका 10वां संस्करण। नेक्स्ट देखिए सुब्रोतो कप। सुब्रोतो कप एक अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट है और ये आयोजित कहाँ पे हुआ है? बेंगलुरु, दिल्ली, गुरुग्राम, तो इन सभी जगह पर आयोजित हुआ सुब्रोतो कप और ये हुआ था इसका 62वां संस्करण। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 की पदक तालिका में भारत किस स्थान पे रहा है? तो फ्रेंड्स भारत जो है एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में रहा 7वें स्थान पर। भारत ने इस प्रतियोगिता में जीते कुल 14 पदक, 1 स्वर्ण, 3 रजत और 10 कांस्य पदक। पहले स्थान पे इसमें रहा कजाकिस्तान ने जीते 20 पदक और इसका आयोजन हुआ था अस्ताना कजाकिस्तान में। नेक्स्ट देखिए न्यूयॉर्क शहर के किस स्टेडियम में फीफा विश्व कप 2026 का फाइनल आयोजित किया जाएगा? 2026 में देखिए फीफा विश्व कप का फाइनल ये होगा न्यूयॉर्क शहर के मेटलाइफ स्टेडियम में। फीफा विश्व कप 2026 की बात करते हैं तो इसकी मेजबान देश कौन-कौन से होंगे? कनाडा, मैक्सिको और यूएसए और ये इसका होगा 23वां संस्करण।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय तीरंदाज को विश्व तीरंदाजी द्वारा 2023 के लिए विश्व तीरंदाजी breakthrough performer of the year का पुरस्कार मिला है? तो ये पुरस्कार मिला है महाराष्ट्र की अदिति गोपीचंद को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने पहला एफ I H five S पुरुष विश्व कप 2024 का खिताब जीता है? तो friends F I H five S पुरुष विश्व कप का खिताब जीता नीदरलैंड की टीम ने। आयोजन हुआ था इसका मस्कट ओमान में और नीदरलैंड ने किसे हराया था इसमें? मलेशिया को। नेक्स्ट, किस देश में ग्यारहवें एशियन शॉटगन चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किया गया है? तो एशियन शॉटगन चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है कुवैत की कुवैत सिटी में। इसका आयोजन हुआ था 14 से 21 जनवरी तक और ये हुआ था इसका ग्यारहवां संस्करण। टॉप तीन देश की बात करें तो पहले नंबर पे रहा चीन, दूसरे पे रहा चीनी ताइपे और तीसरे पे रहा इसमें भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्रिकेट टूर्नामेंट पुरुष एशिया कप 2023 का खिताब किस देश ने जीता है? तो पुरुष एशिया कप का जो टाइटल है ये भारत ने जीता है। इसमें उपविजेता टीम रही श्रीलंका। इसका रहा ये सोलहवां संस्करण और इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था? श्रीलंका और पाकिस्तान में। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे सभी जो हैं क्वेश्चंस तो कंप्लीट हो गए। बात करते हैं टेस्ट की। तो पहला क्वेश्चन है आज का टेस्ट का कि बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप जो हुई थी उसमें किस देश की महिला टीम ने स्वर्ण पदक जीता? और दूसरा क्वेश्चन है शतरंज विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो ये क्वेश्चन हमारे जो हैं आपके होमवर्क के हैं, टेस्ट के हैं। इनके आंसर फ्रेंड्स आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फ्रेंड्स अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। इसके अलावा अगर आप हमारी कोई भी देखिए eBOOK को बाय करना चाहते हैं तो इन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मतलब ये सभी हमारी वेबसाइट पर आपको मिल जाएंगे जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके अलावा आप हमारी एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। सो फ्रेंड्स करते हैं आज की यहाँ की video end. Thank you so much for watching this video.